देखिए, देश भर में नए साल का जश्न अलग अलग तरीकों से मनाया जा रहा है, लेकिन अयोध्या में भक्ति भाव के साथ दूर दूर से लोग पहुँच रहे हैं और जब वो अयोध्या में आते हैं तो सबसे पहले भगवान हनुमान यानी हनुमानगढ़ी में आकर दर्शन करते हैं। और इस वक्त हमारे साथ इस पर बात करने के लिए बेहद खास मेहमान हनुमानगढ़ी के महंत राजूदास जी हमारे साथ मौजूद हैं। बहुत स्वागत है राजू जी आपका ABP News पर। महंत जी, मैं ये जानना चाहती हूँ कि ये जिस तरीके से अब एक परंपरा नए साल के जश्न की जो है वो बदल रही है, क्या लगता है आपको कि कितनी संख्या में लोग यहाँ आ जाते हैं हर साल?
संकट कटे मिटे सब पीरा, जो सुमरत हनुमत बलबीरा। राम दुआरे तुम रखवारे, होत ना आज्ञा बिन पैसारे, और सब सुख ले हो तुम्हारे सरना, तुम रक्षक काहो को डरना। आप बताइए, महाबली हनुमान अष्ट सिद्ध नवनीत के दाता। एक तारीख जबकि सनातनियों का वो नववर्ष नहीं है, लेकिन आंग्ल नववर्ष में भी लोगों के अंदर एक भाव होता है आने के लिए। मैं आभार व्यक्त करता हूँ नौजवान साथियों से, आभार व्यक्त करता हूँ सनातनियों से, राम भक्तों से, हिंदुओं से। हुआ करता था कि पब में जाते थे, डिस्को करते थे, खाते थे, पीते थे, मस्ती करते थे, लेकिन मंदिर की ओर, संस्कृति की ओर, सनातन की ओर, आस्था की ओर, पूजा पाठ की ओर शुरुआत वहाँ से किया जाए, ये बड़ी गर्व की बात है। ये जो जागृति आई है, इस जागृति लाने में संतों का, माता पिता का विशेष योगदान है, गुरुओं का विशेष योगदान है। इन तीन महापुरुषों का योगदान के नाते यह भाव परिवर्तन आना हुआ है। तो लमसम एक तारीख को नहीं तब भी सात से आठ लाख हनुमानगढ़ी पर लोग दर्शन करेंगे। आप समझिए कि रात दो बजे से लाइन लग जाती है और तिल रखने का जगह नहीं होता है, जबकि उस दिन अपार कपकपी रहती है, खूब ठंडी होती है उस दिन, फिर भी। और हल्की आप ये भी देखिए, उस दिन मैं अक्सर मैं देखता हूँ, अक्सर अक्सर बूंदाबांदी भी होती है, फिर भी आप अगर सरसों फेंक देंगे तो हनुमानगढ़ी की सीढ़ी से नीचे नहीं गिर सकता है, इतनी अपार भीड़। तो मैं राम भक्तों को साधुवाद देता हूं इस श्रद्धा और विश्वास के लिए।
आप कह रहे हैं कि इतनी भीड़ आती है कि यहाँ पैर रखने की जगह नहीं होती है। मैं आपसे ये जानना चाहती हूँ कि क्या लग रहा है आपको कि ऐसा क्यों हो रहा है कि अब भगवान राम की धरती पर अयोध्या का रुख लोग साल भर तो वैसे करते ही हैं, लेकिन नए साल की शुरुआत भी अगर वो रामलला के दर्शन और उनके सबसे बड़े भक्त हनुमान जी के दर्शन के साथ करना चाहते हैं।
यहाँ ही नहीं, देश के विभिन्न जहां धार्मिक जगह है वहां पर अपार भीड़ देखेंगे आप। मथुरा में देखेंगे लात रखने की आपको जगह नहीं मिलेगी, वृंदावन में देखेंगे आपको लात रखने की जगह नहीं मिलेगी। अयोध्या इस बार और भी अलग से है, इसलिए अलग से है, भूतो न भविष्यति, सिर्फ हमने कल्पना ही किया था हमारे पूर्वजों ने, लेकिन उसको प्रत्यक्ष होते देखने के लिए 500 वर्ष लग गए। हमारे पूर्वज 500 वर्ष से संघर्ष किया, कई लाख लोगों ने प्राणों की आहुति दिया, त्याग किया, तपस्या किया, संतों आश्रम से निकलकर मठ की पूजा पाठ भजन संध्या व्यवस्था को छोड़कर, आश्रम की व्यवस्था छोड़कर गांव में गलियों में घूमकर लोगों के अंदर एक भाव जगाई, जागृति जलाई, जिससे संघ विचार परिवार का पैदा हुआ। बजरंगी निकले, विश्व हिंदू परिषद निकले, विश्व संघ के निकले, ये फला निकले, धमाके निकले। तो ये लोगों के अंदर जो जाकर उठकर बैठकर एक जागृति लाई, उस जागृति महाक्रांति से सनातन का ये विशाल जो सनातन सिखाता, सर्वे भवन्तु सुखना, सर्वे संतो निरामय, विश्व बंधुत्व के साथ वसुधैव कुटुंबकम और सबको गले लगाकर सनातन चलती है। आज तक एक भी उपमा आप बता दो कि सनातन के मानने वाले राजा राजवाड़े किसी को दबाने का प्रयास किया, कहीं पर भी इतिहास में बता दो किसी को पर आक्रमण किया, किसी को बोला कि नहीं तुम नहीं मानोगे तो तुम नहीं रह सकते हो, किसी ने नहीं किया। प्रयास सनातन जो सिखाया है हर व्यक्ति को मानता है। इसके नाते अयोध्या में जब भव्य दिव्य नव राम जन्मभूमि मंदिर निर्माण, अयोध्या के डेवलपमेंट, अयोध्या का विकास, मुझको लगता है वो बाईस तारीख को सांस्कृतिक आज़ादी की वो पहला दिन होगा। जब उन्नीस सौ सैंतालीस में देश आज़ाद हुआ था, उसके बाद अगर कोई उत्सव होगा राम भक्तों के लिए, सनातनियों के लिए, हिंदुओं के लिए, वो सांस्कृतिक आज़ादी का पहला दिन होगा। आपने देखा है कि प्रधानमंत्री जी का रोड शो, प्रधानमंत्री जी का एयरपोर्ट का उद्घाटन, प्रधानमंत्री जी का रेलवे स्टेशन का उद्घाटन, रेलवे स्टेशन जैसे एयरपोर्ट जैसे लग रहा है। तो सिर्फ मंदिर का ही निर्माण नहीं, आप अयोध्या में कई दिनों से हैं, आपको देखने के बाद अनुभव होता होगा। इसके पहले जब आप आई होंगी, आपने तब की अयोध्या देखा होगा और आज की अयोध्या देखा होगा, तब आपको अनुभूति होती होगी कि वाह क्या बात है, वाकई में परिवर्तन हुआ है। जो परिवर्तन के लिए अपेक्षा लोगों ने किया था, जिस प्रकार से परिवर्तन होना चाहिए था, लेकिन राजनीतिक दल के लोगों ने इसको शुद्ध रूप से धार्मिक को प्लेस को शुद्ध राजनीतिक रंग देकर, राजनीतिक प्लेस बनाकर और इतनी दूरी बनाई, इतनी दूरी बनाई, इतनी दूरी बनाई कि जो है उस दूरी में आ, भगवान को भी लपेटे में ले लिया। और ऐसे भगवान को लपेटे में ले लिया कि जो है आ, कि अयोध्या कोई ना आए, मंदिर ना जाए, मंदिर से क्या मतलब है, मंदिर क्या खाने के लिए देता है, मंदिर से कोई रोजगार मिलता है क्या, नौकरी दे देगा क्या। हनुमानगढ़ी के इर्द गिर्द कई लाख लोगों की जीविका चलती है। अभी आप आए होंगे तो सीढ़ी में चढ़ने में आपको दिक्कत हुआ होगा, इतनी भीड़ थी। जो भी व्यक्ति आया उसके हाथ में प्रसाद रहा होगा, माला रहा होगा। यहाँ से जब जाएगा घरों के लिए और प्रसाद लेगा, लैया दाना लेगा, इलायची दाना लेगा, लड्डू लेगा, पेड़ा लेगा, माला लेगा, फूल लेगा। तो ये माला आया कहाँ से? आसपास के खेतों में कहीं बोया गया, नहीं आया तो लखनऊ जैसे, गोरखपुर जैसे महानगर से मंगाकर लोग ले आए, वो भी किसी ने किसान ने लगाया होगा। आने के बाद उसको बनाने के लिए यहाँ माली लगे होंगे, बेचने के लिए लोग लगे होंगे। यहाँ लमसम हनुमानगढ़ी में रोजाना सैकड़ों कुंटल, एक आध नहीं, सौ कुंटल फूल चढ़ जाते हैं। आप समझिए, सौ कुंटल फूल, हजारों कुंटल लड्डू चढ़ जाते हैं, हजारों कुंटल लड्डू चढ़ जाते हैं। तो लड्डू बनाने वाला, बेचने वाला, लाभ तो मिलाना। इसके अलावा अयोध्या जो भी व्यक्ति आता है, स्नान, ध्यान, रुकना, गाड़ी का प्रयोग करना, खाना खाना, चाय पीना, घूमना, तो जो भी व्यक्ति आता है प्रयास करके आता है, जेब में कुछ लेके आता है, कुछ न कुछ डोनेट करता है, दान करता है, व्यय करता है, खर्चा करता है। तो पूरी इकोनॉमी सिस्टम आप के टीवी चैनल पे बीच में चला था कि ये जमीन का वो धंधा हो गया, ऐसा हो गया। वो ऐसा हुआ नहीं था। ऐसा हुआ कि जो चीज हम लोग विश्वास करते थे कि जो मिल जाता था पच्चीस हजार, तीस हजार, चालीस हजार, पचास हजार में, एक लाख में जो जमीन है, वो सीधे इतने डोनेटर आगे, पैसा लगाने वाले आगे, इतने काम करने वाले आगे, भैया मुझको भी चाहिए काम यहाँ करना है, भैया मुझको भी चाहिए काम, जब है ही नहीं तो मिलेगा कहाँ से, जो रेट तो सीधे आसमान छू गया। तो इतनी तेजी से ग्रोथ जो पैसा लगाने वाले जो लोग हैं, आभार व्यक्त करता हूं योगी जी का, उन्होंने इन्वेस्टर को बुलाया भी, लोग आए भी, आए हैं तो इतना लोगों ने इन्वेस्ट किया है हर एक सेक्टरों में कि इसके नाते अयोध्या डेवलपमेंट विकास, इसके नाते हर व्यक्ति अयोध्या की तरफ मूव कर रहा है, आ रहा है, तो इसकी संख्या भी बढ़ रही है। और आस्था तो है ही है, आस्था के साथ साथ सनातन पद्धति, सनातन संस्कृति, राम जन्मभूमि देखना कितना सुंदर बन रहा है, अयोध्या कैसी लग रही है, लोग रील्स बनाने, वीडियो। जब मोदी जी जैसे आप देखेंगे बिना चौराहे पे खड़े के फोटो खिंचा रहे थे, सेल्फी योगी जी खुद ले रहे, योगी जी खुद सेल्फी ले रहे थे, तो देखकर एक लगता है ना एक क्रांति।
आप ये कह रहे हैं कि देखिए अयोध्या का नवनिर्माण हो रहा है, क्योंकि लगातार जहां जहां हम अयोध्या में घूम रहे हैं लग रहा है कि अयोध्या को त्रेता युग वाली अयोध्या बनाने की पूरी कोशिश की जा रही है, जो शायद बीच में कहीं खो सी गई थी। लेकिन आपको लगता है कि अब क्योंकि अयोध्या के पास वो सब कुछ है जो एक मेट्रो सिटी में हुआ करता है, चाहे बस स्टेशन भव्य और आधुनिक तरीके से बन रहा हो, रेलवे स्टेशन जिस तरीके से यहाँ पर अब डेवलप किया गया है, एयरपोर्ट की सौगात भी दे दी गई है, तमाम फ्लाईओवर्स और हाईवे बनाए जा रहे हैं, तो आपको लग रहा है कि आने वाले समय में अयोध्या सिर्फ एक धार्मिक और पर्यटन नगरी नहीं बल्कि यहाँ के वासियों के लिए एक रोजगार के तौर पर भी ये शहर तैयार हो रहा है?
नहीं, रोजगार के तौर पर यह शहर तैयार हो चुका है। प्रशासन के लोगों ने जिनके जिनके आठ कमरे हैं, दस कमरे हैं, पांच कमरे हैं, तो उनसे प्रशासन ने एक निवेदन किया कि आप दो कमरे में जीवन यापन करिए और ये चार कमरे मुझको उपलब्ध करा दीजिए। बाहर से जो लोग आ रहे हैं उनकी रहने की अच्छी सी व्यवस्था मैं नहीं कर पा रहा हूँ। इससे भी नहीं हुआ तो टेंट सिटी बनाया जा रहा है। अभी अयोध्या इतनी तेजी में लोग ने हम मूव कर दिया, अयोध्या तैयार ही नहीं थी अभी तक, आज तक किसी ने अयोध्या के ऊपर ध्यान ही नहीं दिया था। स्थिति ये होता था, मैं आपको बता दूं कि लोगों ने जो बना के रखा था, होटलें बंद थे, लोग आते नहीं थे, इसलिए क्योंकि कौन जाएगा बवाल में? रोज मीडिया वाले अब चलती थी, लोग नेता उठा देते थे कि वहाँ ऐसा नहीं ऐसा, तो मीडिया का तो काम ही दिखाना, मीडिया पहुँच जाती कि हाँ ऐसा हो रहा है। तो लोग एक निगेटिव अपने विचार बना लिया था कि अयोध्या नहीं जाना है यार, बवाल है, क्या करने जाना है अयोध्या, जाने तो मर जाएँगे, दंगा हो जाए, गोली चलवाए ना।
तो अब वो अब वो बदल गई है वो पूरी तरह।
वो उन लोगों ने भुला दिया, लोगों ने गोली चलाई तो ये होता था ना कि हाँ ऐसा हुआ, कहाँ तो राम जन्मभूमि से डेढ़ किलोमीटर, दो किलोमीटर, तीन किलोमीटर दूर क्या ले गया था, तो कुछ नहीं था, फिर भी गोली मार दिया। तो मौत के समय में मौत की बात करने पे आदमी सहम सा जाता है, डर सा जाता है, आदमी के विचार ही परिवर्तन हो जाता है। तो इसके नाते लोग अयोध्या से दूरी बना के रखा, अयोध्या डेवलपमेंट नहीं हो नहीं पाए, विकास नहीं हो पाया, एक रुपया ने सरकार ने लगाया नहीं। कल्याण सिंह जी के बाद एक रुपया किसी ने नहीं लगाया। बीच में राजनाथ सिंह जी बने थे, थोड़ा सा कुछ पैसा दिया था, लेकिन तुरंत सरकार बदली तो वो भी पैसा वापस हो गया। मतलब मुझको ये समझ में नहीं आ रहा था, पता नहीं क्या राजनेताओं नेताओं में इस प्रकार से अयोध्या के प्रति हीन भावना, दुराभावना, इस प्रकार की सोच एक रुपया में अयोध्या में लगाना नहीं, तो सब काम एक तरफ से आप देखेंगे जो गली जाएँगे खोदी जा रही है, सब काम चल रहा है। आप तो मतलब ये दो, दो, दो साल बाद, मतलब ये दो साल तक अयोध्या के किसी मतलब अयोध्यावासी खूब खूब अपशब्द का प्रयोग करते थे नेताओं के, भाजपा के ऊपर। आज वही अयोध्यावासी मजे ले रहे हैं, आनंद पूर्वक उत्साह मना रहे हैं। जब प्रशासन ने कहा कि कितने कमरे, इतने, अच्छा आप हम इतने दे दो, या ये व्यवस्था कर रहे हैं। ये जो मतलब संख्या जो रामनवमी, कार्तिक परिक्रमा, सावन झूले पंद्रह दिन वो चलते थे, जो हनुमानगढ़ी में पूर्णमासी तेरस की जो भीड़ होती थी वो रोज दिन सामान सी होने लगे। तो जो भीड़ आती है कुछ न कुछ कहीं न कहीं जो है अपने अपने तरीके से रहने की, भोजन की, खाने की, होटल की, रहने व्यवस्था, तो मुझको लगता है अयोध्या शुद्ध रूप से एक व्यापारिक अयोध्यावासी के लिए केंद्र हो जाएगा।
अच्छा, आप क्योंकि देखें नव वर्ष की मैं बात कर रही हूँ और लगातार हम देख रहे हैं कि किस तरीके से लोग यहाँ पर आ रहे हैं, हनुमानगढ़ी में क्या खास तैयारियाँ हो रही हैं नए साल के जश्न में?
नहीं नहीं, हनुमानगढ़ी में तैयारी, हनुमानगढ़ी में रोज तैयारी रहती है। हाँ, रोज उत्सव होता है, रोज इतने भक्त आते हैं, इतने भक्त आते हैं, तो हमारी शुरू से तैयारी रहती है कि व्यक्ति व्यवस्थित दर्शन कर ले, पूजन कर ले, उसको प्रसाद मिल जाए, चौखट तक पहुँच जाए, दिक्कत ना हो। होता क्या है कि कि हर व्यक्ति को लगी रहती अरे मैं पहले दर्शन करूं, मैं पहले दर्शन करूं, जय जय श्री राम जय, लोग भक्त हैं ना बहुत तेज, पहले मैं पहुंच जाऊं। तो एक व्यवस्था है कि शांतिपूर्वक आप आइए, आनंद पूर्वक भजन संकीर्तन करते हुए हनुमान जी तक पहुंचिए, हनुमान जी को लड्डू भोग लगाइए, अपनी जो आस्था है उसको व्यक्त करिए और आगे जाइए। जय जय सिया राम। तो प्रयास हम लोग की है कि अच्छे तरीके से सब लोग को दर्शन पूजन कराएँ, ऐसी तैयारी
और देखिए प्राण प्रतिष्ठा का भी दिन अब दूर नहीं है, रामलला की मूर्ति भी तय होने के बाद अब यहाँ जश्न और भी बढ़ेगा जैसे जैसे अब वो दिन नजदीक आएँगे अयोध्या में प्राण प्रतिष्ठा के, रामलला का भव्य और दिव्य मंदिर बनकर तैयार है। उस दिन की क्या खास तैयारियाँ हैं और हनुमानगढ़ी के महंत राजूदास जी उस दिन क्या करेंगे?
देखिए, हम लोग पहले से ही तैयारी शुरू करेंगे, क्योंकि उस दिन तो सिर्फ प्राण प्रतिष्ठा में कुछ ही विषय बचे रहेंगे जो उस दिन वैदिक मंत्रोच्चारण के साथ। क्या होता है, प्राण प्रतिष्ठा ग्यारह दिन, सात दिन, आठ दिन, मतलब मैक्सिमम कितनों कम हम करेंगे तो वो सब सात दिन पहले से हम लोग शुरू करते हैं। एक दिन ठाकुर जी को पहले निकालना, नगर भ्रमण कराना, तमाम मंदिरों में ले जाना, उसके बाद अन्नवास, जलवास, अग्निवास, ऐसे ऐसे करके रोज एक एक दिन अनुष्ठान, एक एक दिन उत्सव। लेकिन जो हम लोगों की तैयारी है मंदिरों में, अखंड सीताराम नाम संकीर्तन, वाल्मीकि रामायण, सुंदरकांड, जहाँ जो व्यवस्था है वैदिक मंत्रों उच्चारण के साथ विधिवत अनुष्ठान कि हे प्रभु, हे परमात्मा, इतने वर्षों के बाद नव्य भव्य दिव्य मंदिर में आप आ रहे हो, भूतो न भविष्यति। कल्पना जो मैंने जो देखा कि भोग लगने में मैं रखा हूँ रेवड़ी दाना भोग लगता था, ये देखिए वहां पर भोग ये लगता था रेवड़ी दाना, और लगता कैसे था कि तुलसी की लकड़ी ऐसे छुआ दी जाती थी। हमारे यहाँ सनातन परंपरा में है, जब तक तुलसी दल उसमें स्पर्श नहीं किया जाएगा भोग नहीं माना जाएगा। तो वहाँ सरकारी व्यवस्था थी, प्रशासन मजिस्ट्रेट नियुक्त था, वहाँ ना तो तुलसी दल पहुंच पाती थी ना पुष्प पहुंच पाता था। पुजारी जी एक तुलसी का पेड़ लगाए हुए थे, वो भी सूख जाती थी तो तुलसी की लकड़ी रखे रहते थे, वही धुल कर रख देते थे, वही छुआ देते थे। हम लोग छप्पन प्रकार के व्यंजन भोग खाने वाले और पारब्रह्म परमात्मा जिनके नाम के नाम पर हम छप्पन प्रकार का खा रहे हैं, जिनके नाम पर ऊपर से नीचे तक जिट फिट और आनंद ले रहे हैं, वो कैद खाने में थे। तो वो जो पीड़ा जिसने देखा है, जब ये उत्सव के लिए आदमी ललायत है, उत्साहित है, जितना से जितना हो सकता है इस इस उत्सव में शरीक होकर, शामिल होकर, आनंद पूर्वक वो सांस्कृतिक आजादी सिर्फ राम जन्मभूमि मंदिर का निर्माण नहीं, सनातन राष्ट्र का निर्माण है। जो जो आ, आ, स्वामी विवेकानंद ने जो कहा था गर्व को हम हिंदू हैं, जो आ, महात्मा गांधी ने कहा था हे राम, रामराज की परिकल्पना जो महात्मा गांधी जी ने किया था, जो भीमराव अंबेडकर जी ने जो परिकल्पना किया था सर्वे भवन्तु सुखिनः सर्वे संतो निरामया, उस परिकल्पना को साकार करते हुए मोदी जी योगी जी का जो कार्य है, काम है, उसको उस दिन आपको दिखेगा कहाँ वाकई में ऐसी ही अयोध्या है रामकालीन त्रेता युगीन, जो मतलब बिना नष्ट किए वह स्वाभाविक के रोड पर तोड़फोड़ हुई, बाकी वो पौराणिकता को बरकरार रखते हुए इसका डेवलप किया जाए, ये बड़ी चुनौती होती होती क्या है कि कि तोड़ दो फोड़ दो ऐसा निर्माण कर दो, लेकिन नहीं, यहाँ प्रशासन को मैंने देखा पौराणिकता को बरकरार रखते हुए नव्यता दी जाए, उसमें चुनौती होता है। बाकी तोड़ फोड़ करके बना लो तो उसमें कोई समस्या नहीं होती है। तो यह उस दिन की हम लोग की तैयारी सभी मंदिरों में अपेक्षा करेंगे कि और भी मंदिरों में, जैसे तमाम ऐसे मंदिर हैं जहाँ पर पूजा पाठ, भजन संकीर्तन उस दिन हो, तो ऐसी तैयारी है हम लोग।
अब मेरा एक आखिरी सवाल, और बहुत देर से मैंने आपका समय ले लिया, लेकिन एक आखिरी सवाल मेरा है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आए, एक बड़ा रोड शो किया, अयोध्या को बहुत सारी सौगातें दी, कई करोड़, हजारों करोड़ की परियोजनाएं जो हैं उनको शुरू किया गया यहाँ से। क्या लग रहा है आपको, क्या इसके पीछे, क्योंकि 2024 बहुत नजदीक है तो जाहिर है प्रधानमंत्री के हर कार्यक्रम को उससे जोड़कर देखा जाता है, कोई मैसेज, कोई संदेश इसके पीछे?
मुझको लगता है कि उन राजनेताओं के लिए उनके मुंह पर करारा तमाचा है जो राम को काल्पनिक कहते थे, जो अयोध्या से दूरी बनाते थे। अगर आप अयोध्या से नहीं दूरी बनाए होते, आप भी अयोध्या से प्यार करते, प्रेम करते, अनुराग करते, आप भी डेवलपमेंट और यहाँ के विकास में आपका कुछ योगदान होता, तो आज ये मोदी जी को चांस नहीं मिलता। आपने चांस खो दिया। दूसरी बात, मोदी जी ने आप सबको नंगा भी कर दिया। कैसे नंगा कर दिया आप कहोगे, राजूदास जी आप संत हैं, फिर भी आपकी भाषा थोड़ी सी समझ में नहीं आती, साधु का ये भाषा नहीं होना चाहिए। कष्ट होता है, पीड़ा होता है, आप समझो रोना आ जाता है। जिनकी बेटे छिन गए हों, जिनके बाप चले गए हों, मैं पूछना चाहता हूं, राम जन्मभूमि उतना दूर, हनुमानगढ़ ही इतनी दूर, यहाँ हमको आप जान मार दो कि तुम क्यों जय श्री राम बोला, गजब बात करते हो। सनातन का देश है, सनातन संस्कृति का देश है। अयोध्या जो आएगा जय सिया राम, जय जय श्री राम नहीं बोलेगा, भजन संकीर्तन नहीं बोलेगा तो क्या करेगा? आपके कुछ नेताओं जैसे टोपी पहनकर दूसरे को टोपी पहनाने लगेगा। अयोध्या में जिस प्रकार से कल मोदी जी का जो कार्य था, काम था, स्वाभाविक है उसको 2024 से जोड़कर देखा जाना चाहिए। मैं निवेदन करता हूं, देखा जाना चाहिए। आप राम को काल्पनिक, राम जी के इतने वर्षों तक टेंट में, आज तक आप दर्शन करने नहीं गए, ठीक है नहीं जाते आप, लेकिन अयोध्या का विकास तो करते, डेवलपमेंट तो करते। आप राम जन्मभूमि छोड़ देते, आपको लगता है कि नहीं हमको राम जी से नहीं मतलब है, लेकिन अयोध्या दिखनी तो चाहिए ऐसे जैसे आज योगी जी मोदी जी ने कर दिया था। आप करते तो क्या दिक्कत थी? आप भी तो थे यहाँ पर, आप भी मुख्यमंत्री थे, आपके भी लोग प्रधानमंत्री थे, आपने क्यों नहीं किया? अभी भी वक्त है, मोदी जी ने आपको निमंत्रण भिजवाया, आप बोले कि मैं नहीं आ सकता, तो अभी भी वक्त है, आप लोग पूरे घमंडिया गठबंधन के लोग मथुरा चले जाइए, भगवान कृष्ण के शरण में जाइए, उनसे प्रार्थना करिए कि मथुरा को इतनी खूबसूरत बनाएंगे, इतना अच्छा बनाएंगे कि इतने जो लोग, आप देखिए विदेश क्यों जाते हैं, विदेश में इतने प्रकार के उन्होंने आ, मतलब उसका डेवलप कर दिया, इतना सुंदर डेवलप कर दिया कि लोग घूमने जाया करते हैं। और विदेश के लोग,
राम मंदिर का आमंत्रण ना देकर आप मथुरा भेज रहे हैं विपक्ष को।
हाँ नहीं, राम मंदिर का आमंत्रण विपक्ष को दिया, विपक्ष ने डर के मारे मना कर दिया कि मैं नहीं आऊंगा। भगवान को भी उन लोगों ने पार्टी से जोड़ दिया। एक तरफ आप ये कहते हो कि बीजेपी मुझको सर्टिफिकेट हिंदुत्व का नहीं देगा, राजूदास जैसे लोग हिंदुत्व का सर्टिफिकेट लेने के हमको राजूदास से जरूरत नहीं है। दूसरे तरफ आप ये कहते हो कि न्योता नहीं दिया, ये राम बीजेपी के नहीं है। बाकी में राम बीजेपी की नहीं है। राम के ऊपर जितना मेरा अधिकार, मुझसे कहीं ज़्यादा आपका अधिकार, क्योंकि हम तो सीताराम करते हैं, आप बोलते हो रावण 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 रावण, तो आप ज़्यादा परेशान हो, ज़्यादा भगवान को आप याद करते हो, मुझसे भी कहीं ज़्यादा आपका हक बनता है भगवान राम के ऊपर, क्योंकि आप निरंतर विरोध करते हो। जो याद करने वाला होता है वो तो थोड़ा बहुत याद करता है, लेकिन जो विरोधी होता है उसके हर वक्त राम बसे उसके मन में होते हैं, कैसे मैं नुकसान करूँ, कैसे ऐसे कैसे हो रहा है, उसके ध्यान में हर वक्त चला करता है। हमसे ज़्यादा तो संत तो वो है, विपक्षी है। मैं पुनः कहता हूँ, हमसे ज़्यादा भाव उसके अंदर है, क्योंकि हर वक्त वो डर के मार से, द्वेष के बस के, पीड़ा के बस से करता है, ऐसे कैसे हो रहा है अयोध्या में, हर वक्त वो याद करते हैं। तो मुझको लगता है कि 2024 तो यहाँ से जोड़ के देखा जाना चाहिए।
तो हनुमानगढ़ी के महंत राजूदास जी जो कह रहे हैं कि बिल्कुल प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का यहाँ आना, अयोध्या को ढेरों सौगातें देना, उसे 2024 से जोड़कर देखा जाना।
एक शब्द और भी मैं इसमें अगर चला सके तो निवेदन करना चाहूँगा। प्रधानमंत्री जी सिर्फ अयोध्या आए ही नहीं, अयोध्या के बन गए, अयोध्या जैसे हो गए। आप समझ सकते हो कि इतने बड़े देश 140 करोड़ को उन्होंने आह्वान किया है, सिर्फ राजूदास को उन्होंने आह्वान नहीं किया, राहुल जी को आह्वान नहीं किया, उन्होंने प्रियंका वाड्रा जी को नहीं, लालू जी को नहीं, उन्होंने ममता जी को नहीं, उन्होंने कहा कि 140 करोड़ देशवासियों से मेरा हाथ जोड़कर अपील है, निवेदन है, उस दिन उत्सव जरूर मनाइए। मैं कहना चाहता हूं तौकीर जजा रजा जैसे लोगों से, मैं कहना चाहता हूं ओवैसी बंधु जैसे लोगों से, मैं कहना चाहता हूं शफी वर्क रहमान जैसे सांसद जैसे लोगों से, जो यह कहते हों बाबर एक विदेशी आक्रांता था, आक्रमणकारी था, वो इस्लाम का रहनुमा नहीं था, इस्लामिक कोई धर्मगुरु नहीं था। किसी भी धर्मगुरु का दायित्व होता है किसी माता बहन बेटी की इज्जत नहीं लूट सकता, वो माता बहन बेटी का सम्मान करता है। किसी भी धर्मगुरु का किसी देश को लूटने का अधिकार नहीं है, वो देश की बनाने का काम है। बाबर एक आक्रांता था और शफीउर वर्क रहमान यह कहते हों कि जिस दिन मोदी अयोध्या जाएगा उस दिन मैं मस्जिद में जाऊंगा, उस दिन प्रेयर करूंगा कि हे अल्लाह बाबरी मस्जिद तामील हो। मैं निवेदन करता हूं ओवैसी जी के पूर्वज तीन पीढ़ी, चार पीढ़ी, पांच पीढ़ी पहले सनातनी ही रहे होंगे। इसके नाते जो मोदी जी ने कहा 140 करोड़ देशवासी, तो मुझको लगता है इसीलिए उन्होंने कहा चाहे ईसाई धर्म के मानने वाले हों चाहे इस्लाम धर्म के मानने वाले हों। ईसाई धर्म के मानने वाले ऐसे लोग जो लालच बस सवा किलो गेहूं में अन्न में ईसाई धर्म स्वीकार कर लिया, इस्लाम के मानने वाले तलवार के बल पर सलवार उनके पूर्वजों ने पहन लिया। उनसे मेरा निवेदन है, जो मोदी जी ने अपील किया अयोध्या से, आप जरूर प्रार्थना करिए और जरूर अयोध्या की तरफ आइए, अपने मस्जिदों में, अपने चर्च में ही अल्लाह से प्रार्थना करिए, हे अल्लाह। अभी किसी मुस्लिम धर्म गुरु से कहो राम का नाम ले तो नहीं लेते। डिबेट में मैं देखता हूं अरे गजब बात करते हो, परमात्मा है, आस्था है, तरीका अलग हो सकता है लेकिन सब एक है। नाक कान आंख काटो मेरा दे तो खून निकलेगा। तो जब परमात्मा ने, प्रकृति ने हम लोग, हमको, आपको, सबको एक जैसे बनाया है, इतना विभेद क्यों, इतना भेद क्यों, इतना द्वेष क्यों, इतना क्लेश क्यों? हम सब एक हैं। इसके नाते अपील करते हैं, आप अपने, मैं नहीं कहता आप यहाँ आइए, अपने मस्जिद से ही प्रार्थना करिए, हे अल्लाह पूरे विश्व में अमन शांति हो, चैन हो, भारत ऐसे ही गुलदस्ता के तरीके आगे बढ़े, जो सनातन सिखाता, आप वाली नहीं कि जो बुत पूजक है, काफिर है, उसको गला काटने से अल्लाह मिलते। अल्लाह नहीं मिलते, अल्लाह भाव के भूखे हैं, तुम्हारे जैसे गला काटने वाले थोड़े मिल सकते, नहीं मिल सकते। परमात्मा अगर मानते हो तो, अगर आप फ्रेंचाइजी लेते हो, अगर व्यवसायिक केंद्र मानते हो तो आप ऐसे बोल सकते हो, लेकिन अगर आपका आस्था है ईश्वर के प्रति, अल्लाह के प्रति, यीशु के प्रति, तो आपका भाव ये होना चाहिए, ये नहीं होना चाहिए। ऐसे करके मोदी जी ने जो अपील किया वो दिल को छू लिया हम लोगों को। 140 करोड़, उन्होंने कहा मैं हाथ जोड़कर निवेदन करता हूं, जैसे मिले उन्होंने कहा क्या राजूदास जी, अरे भाई 140 करोड़ का राजा, एक सामान्य सा व्यक्ति का नाम, मेरा तो रोंगटे खड़े हो गए, आंख में आंसू आ गया। मेरे जैसे एक सामान्य संत से मोदी जी इस प्रकार से उतरते हैं, बोलते हैं राजूदास जी कैसे हो, हम लोग आपसे बात करना तो आपने कई बार बताया, लेकिन मेरा नाम, मैं आपका नाम भूल गया, नहीं नाम याद है, लेकिन इस प्रकार से तो मोदी जी का जो अपील था, इसलिए मैं इतना बोल रहा हूं, उनका जो अपील था 140 करोड़ देश वासियों से हाथ जोड़कर मेरा अपील है, वो दिल को छू गया। इसके नाते है 140 करोड़ देशवासी, भारत आपका है, राम आपका है, संस्कृति आपकी है, ठीक है। सनातन में भी पूजा पद्धति अलग अलग तरीके से, हम साधु हैं फिर भी हमारे संत में ही कोई चंदन सबके अलग अलग है। हमारे सनातन में ही कोई भगवान राम को मानते, कोई भगवान कृष्ण को मानते, कोई भगवान परशुराम को मानते, कोई भगवान बुद्ध को मानते, कोई भगवान जैन को मानते, और और तो और साकार को भी मानते, निराकार को भी मानते। तो सनातन की बात कर रहे हो तो अलग अलग पद्धति हो सकती है। सर्वे भवन्तु सुखिनः, सर्वे संतो निरामया, पूरे विश्व में अमन हो, शांति हो और सामंजस्य बने, पूरा विश्व एक गुलदस्ता है, सब अपने हैं। आनंद पूर्वक भगवान के उत्सव में शामिल होइए, निवेदन है मेरा, और प्रार्थना करिए कि पूरे विश्व में अमन शांति आए।
बहुत बहुत शुक्रिया आपका राजूदास जी हमसे बात करने के लिए। तो हनुमानगढ़ी के महंत राजूदास जी को सुन रहे थे आप। कैमरा पर्सन मोहित कासले के साथ शीरीन, अयोध्या।